उधारन आठ प्रश्न दी गई आकरिती के छायंकित भाग का छेत्रफल ग्याद कीजिए अध्याय चौदा उधारन आठ इस प्रश्न में हमें छायंकित भाग का छेत्रफल निकालने के लिए कहा गया है चित्र साथ को देखें इसमें A B एक वृत्त का चाप है जिसकी त्रिज्याएं O A और O B है इसी प्रकार C D भी एक अन्य वृत्त का चाप है जिसकी त्रिज्या है O C और O D O A B एक त्रिज्याखंड को निरुपित करता है और O C D भी एक त्रिज्याखंड है यदि हमें चायंकित भाग ABCD का चेत्रफल ग्याद करना है तो बड़े त्रिज्याखन OAB के चेत्रफल में से छोटे त्रिज्याखन OCD के चेत्रफल को घटाना होगा और यहां त्रिज्याखन द्वारा केंद्र पर अंत्रित कोण जो है वो 30 अंश है तो चलिए इसी प्रकार हम इसे हल कर लेते हैं चायंकित भाग का चेत्रफल बराबर चायंकित भाग ABCD का चायंकित भाग ABCD का चेत्रफल बराबर होगा त्रिज्याखन OAB का चेत्रफल रिण त्रिज्याखन OCD का चेत्रफल और त्रिज्याखन का चेत्रफल का सूत्र होता है थीटा बटे 360 गुनित पाई आर का वर्ग यहां त्रिज्या कौन सी ले सकते हैं OAB त्रिज्याखन OAB के लिए तो हो गया यह OAB का वर्ग रिण फिर से त्रिज्याखन OCD के लिए थीटा बटे 360 अंच गुनित पाई गुनेत OCD की कौन सी तृज्जा ले सकते हैं हम चाहे OD ले या फिर OC हम ले लेते हैं OD तो OD का वर्ग चलिए इसे आगे हल करते हैं यहाँ पर थीटा बटे 360 और पाई जो है वो उबहनिष्ट है तो हमें इस प्रकार से या प्राप्त हो जाएगा कोश्टक में हम लिखेंगे OE का वर्ग, RID, OD का वर्ग अब सभी अब हम थीटा और OE और OD का मान रख लेते हैं थीटा का मान कितना है हमारे पास? 30 अंश 30 बटे 360 अंश गुनित पाई का मान रख लेते हैं 22 बटे 7 और OE का मान आप चित्र में देख सकते हैं कि हमें यहाँ पर दिया गया है 7 सेंटिमीटर तो 7 का वर्ग और OD और OC दोनों त्रिज्जाय हैं तो समान है तो इसका भी मान हमें मिलेगा 3.5 का वर्ग हमें प्राप्त हुआ है 30 बटे 360 गुनित 22 बटे 7 और 7 का वर्ग रिंट 3.5 का वर्ग यहाँ पर हम इसे सरल करने के लिए सरसमिका का प्रयोग कर सकते हैं हम इसे लिख सकते हैं 30 बटे 360 गुनित 22 बटे 7 और यहाँ पर हो जाएगा 7 रिंट 3.5 गुनित 7 धन 3.5 हमने यहाँ पर कौन सी सरसमिका का प्रयोग किया है A का वर्ग रिंट B का वर्ग बराबर A रिंट B एधन B 30 बटे 360 को हल करने पर हम इसे लिख सकते हैं 1 बटे 12 गुनित 22 बटे 7 कोश्टक में हमें मिलेगा 3.5 गुनित 10.5 इसे और सरलिक रित करें तो 2 के पहाड़े से हम इसे लिखेंगे 2 चक के 12 और यह 22 जाएगा 11 बटे चलिए अब हम प्राप्त हुआ 11 बटे 6 गुनित 7 गुनित 3.5 गुनित 10.5 अब और हल कर लेते हैं तो हमें मिलेगा 11 बटे 6 गुनित 7 गुनित 10.5 गुनित 3.5 में 7 से यदि हम हल करें तो यह होगा 7 एकम 7 और यहाँ पे हमें मिलेगा 0.5 इसे पूरी तरके से हल करने के पश्चात हमें मिलेगा 9.625 वर्ग सेंटी मीटर इस प्रकार चायंकित भाग का जो छेत्रफल वह मिला है हमें 9.625 वर्ग सेंटी मीटर करने कर भाग का जो भाग कि नह ब्हाच बूछ का जोड़ बहा की यहाँ हुए